देश के सोलर मैन के रूप में प्रसिद्ध IIT Bombay की प्रोफेसर चेतन सिंह सोलंकी सोलर एनर्जी संचालित बस से 11 साल से यात्रा पर है। पर्यावरण जागरूकता के उद्देश्य से शुरू की गई यात्रा जयपुर पहुंच चुकी है। हमारे संवाददाता ने प्रोफेसर चेतन सिंह सोलंकी से की विशेष बातचीत।
से बात हो रही थी, इधर भी सो सकते हैं। आ, बाकी उनसे लास्ट टाइम बात हुई थी।
अभी हम मौजूद हैं सोलर एनर्जी से संचालित एक बस में और इस बस में हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर चेतन सोलंकी जी, जिन्होंने 11 साल तक इसी बस में Climate Change के उद्देश्य से यात्रा करने का संकल्प लिया है। आइए जानते हैं क्या उनका उद्देश्य था ये यात्रा शुरू करने का।
ये जो जलवायु परिवर्तन हो नहीं रहा है, हो चुका है, हम सब अनुभव करते हैं, इसके प्रति अवेयरनेस लाना और ख़ास करके ये अवेयरनेस लाना कि पहला तो ये कि ये जो जलवायु परिवर्तन हुआ उसके पीछे एक ही कारण है, वो मेन कारण है कार्बन ऊर्जा का उपयोग करना, जिसमें पेट्रोल, डीजल, एलपीजी, सीएनजी ये सब आते हैं। परंतु साथ में ये उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि ये मैंने किया है, क्योंकि हमेशा लोगों से पूछो Climate Change किसने किया तो कोई बोलता सरकार को ठीक करना चाहिए, इंडस्ट्री को ठीक करना चाहिए। हम ये नहीं समझते कि अल्टीमेटली हर यूज़र, कंज्यूमर है वो जिम्मेदार है। गवर्नमेंट बिजली बनाती है तो खुद नहीं यूज़ करती, हम सब यूज़ करते हैं। सिमिलरली कोई कंपनी प्रोडक्ट बनाती है तो हम यूज़ करते हैं। तो हर जो कंज्यूमर है वो जिम्मेदार है। तो उसमें कौन जिम्मेदार है तो सभी लोग आ जाएंगे, गरीब अमीर, शहर का, गांव का, अमेरिकन, अफ्रीकन, इंडियन, सभी लोग हैं। तो ये जो यात्रा का पर्पस है कि हर व्यक्ति जलवायु परिवर्तन का जिम्मेदार है, इसलिए हर व्यक्ति को सॉल्यूशन का हिस्सेदार बनना पड़ेगा।
सर, ये यात्रा आपकी कहाँ-कहाँ गई और अब कौन से कौन से शहरों में आप जाना है?
तो यात्रा पूरे लगभग देश का एक चक्कर तो हो ही चुका है सभी राज्यों में, नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के, और अभी सेकंड राउंड चालू हुआ है और ये इसी तरह से सारे शहरों में जाती रहेगी।
जी सर, और इस बस की कुछ खासियत बताएंगे आप? ये सोलर एनर्जी संचालित बस है।
सबसे पहले तो मैं कहता हूँ ये बस नहीं, मेरा घर है, क्योंकि मैं इसमें रहता हूँ, इसमें सोना, इसमें खाना, इसमें ऑफिस है, इसमें काम करना, इसमें किचन है, इसमें वॉशरूम है, इसमें ट्रेनिंग रूम है, इसमें लाइब्रेरी है, इसमें मंदिर है, छोटा सा गार्डन है, और ये सोलर पैनल लगे हैं। तो ये सब सारा, ये सारा काम है सोलर पैनल से ही चलता है। तो अपने आप में एक चलता फिरता घर है, वो ये दिखाती है बस कि सारे काम हम सोलर पे कर सकते हैं। दूसरा, इतने छोटे में भी सारे काम कर सकते हैं।
एनर्जी लिटरेसी के बारे में बताएं, आपकी शर्ट पे भी लिखा है I am energy literate, are you, तो इसके बारे में कुछ बताएं।
तो ये एक्चुअली देखा जाए, हमारे शास्त्रों में भी लिखा है भारत में कि पूरी दुनिया ऊर्जा का खेल है, है ना। ये सब करते एनर्जी से ही तो होता है। मैं खाना खाना, चाय पीना, कपड़े पहनना, ट्रेवल करना, बिल्ड बस बनाना, फर्नीचर बनाना, ये सब एनर्जी से होता है।
तो एनर्जी के जो साइड इफेक्ट वो हमको पता नहीं है, तो हमें एनर्जी की निरक्षरता है, हम ये नहीं जानते एनर्जी कहाँ से आती। कोयला दस हज़ार किलोमीटर से आता है, पेट्रोल डीजल पाँच पाँच छः छः हज़ार किलोमीटर दूर से आते हैं, उनको इतना प्रोसेस करना पड़ता है, इतना मटेरियल लगता है, इतना तार वायर लगते हैं, तब जाके एनर्जी हमारे तक पहुंचती है। और हम ऐसे यूज़ कर लेते हैं बिना जाने सोचे, यूज़ करते हैं वहाँ तक भी ठीक है, हम लोग मिसयूज़ करते हैं, हम लोग ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करते हैं, हम लोग इनएफिशिएंट तरीके से यूज़ करते हैं। तो एनर्जी को समझना, कहाँ से आती है, किधर जाती है, मैं कितना यूज़ करता हूँ, मेरे कारण कितना कार्बन एमिशन होता है, मैं कैसे ठीक कर सकता हूँ, ये एनर्जी लिटरेसी है।
एनर्जी लिटरेसी के बारे में बहुत रोचक जानकारी देने के लिए प्रोफेसर चेतन सोलंकी जी का बहुत बहुत धन्यवाद। इनको साढ़े तीन साल हो चुके हैं और इनकी जो पूरी यात्रा है वो 11 साल की है। जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण संरक्षण के लिए बहुत ही अहम ये भूमिका निभा रहे हैं। कैमरा पर्सन सुनील के साथ अर्निशा, डीडी न्यूज़, जयपुर।